हेलो एवरीवन, आज हम क्लास ट्वेल्थ के short story का दूसरा चैप्टर जिसका नाम है An Astrologer's Day, जिसको आर के नारायण ने लिखा हुआ है, उसकी summary देखेंगे। एक बार summary देखने के बाद आपको text book समझने और क्वेश्चन आंसर लिखने में कोई समस्या नहीं आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ज्योतिषी एक साधारण सा किसान था। जब उसने गांव छोड़ा, उसने ज्योतिषी बनने का कभी इरादा नहीं किया था। वह ग्रहों से उतना ही अपरिचित था जितना कि उसके ग्राहक। वह दक्षिण की तरफ गया। उसने लगभग 200 मील की दूरी तय की। वह एक नगर में बस गया। उसने ज्योतिषी का धंधा अपनाया। वह अपने माथे पर पवित्र भस्मी तथा सिंदूर लगाता था। उसकी काली घनी मूछें थी। वह अपने सिर पर केसरिया पगड़ी बांधता था। उसका व्यक्तित्व उसके धंधे के अनुकूल था। लोग मधुमक्खियों की भांति उसकी ओर आकर्षित होते थे। वह दोपहर को आता था। वह टाउन हॉल पार्क में एक इमली के पेड़ के नीचे बैठता था। उसके पास एक दर्जन कौड़िया, एक वर्गाकार कपड़ा जिस पर रहस्यमय चार्ट थे जो स्पष्ट नहीं पढ़े जाते थे, एक नोटबुक और ताड़ के पत्तों पर लेखों का एक बंडल था। टाउन हॉल पार्क से होकर एक रास्ता जाता था। इस रास्ते पर उमड़ती हुई भीड़ आती जाती रहती थी। विविध विक्रेता इस रास्ते पर बैठा करते थे। दवा विक्रेता, चुराए गए लोहे के सामान और कबाड़ को बेचने वाले, मजदूर, सस्ता कपड़ा बेचने वाले और भुनी हुई मूंगफली का विक्रेता। पार्क में नगरपालिका की ओर से प्रकाश की कोई व्यवस्था नहीं थी। प्रत्येक विक्रेता अपना प्रकाश रखता था। हमारे ज्योतिषी के पास उसका निजी प्रकाश नहीं था। कहने का मतलब है कि उसके पास लालटेन या कोई बल्ब नहीं थे जो उसके साथ उसके पास जलते हों। वह पास ही में मूंगफली के ढेर पर रखे लैंप के प्रकाश में ही काम करता था। वह ऐसी बातें कहता था जो सबको अच्छी लगती थीं और उनको चकित करती थीं। वह उसके अध्ययन, अभ्यास तथा चातुर्यपूर्ण अनुमान का परिणाम था। उसने मानव जाति के कष्टों का काम चलाऊ विश्लेषण कर लिया था। विवाह, धन और मानवीय संबंधों की गुत्थियाँ। वह किसी व्यक्ति की हथेली की ओर ध्यान से देखते हुए कहता था, बहुत तरह से तुम्हें अपने प्रयासों का पूर्ण फल प्राप्त नहीं हो रहा है। दस में से नौ व्यक्ति उससे सहमत हो जाते थे। अथवा वह प्रश्न करता था, क्या कोई ऐसी स्त्री है जो तुम्हारे प्रति अच्छा व्यवहार नहीं करती है? अथवा पूछता था, अधिकांश कष्ट तुम्हारे स्वभाव के कारण से है शनि की स्थिति तुम्हारे अनुकूल नहीं है। तुम्हारा स्वभाव जल्दीबाजी का है और देखने में तुम रूखे लगते हो। मूंगफली विक्रेता ने घर जाने के लिए अपना प्रकाश बुझाया। ज्योतिषी ने भी अपनी कौड़ियाँ चुनी और सात सामान उठाया और वह उनको अपने थैले में रख रहा था। उसने एक व्यक्ति को अपने सामने खड़े देखा। उसने सोचा कि कोई ग्राहक हो। उसने उसको बुलाया। दूसरे व्यक्ति ने अपनी हथेली उसके नाक के नीचे रख दी और कहा, तुम अपने आप को ज्योतिषी कहते हो? ज्योतिषी ने कहा, मैं एक प्रश्न के केवल तीन पाई लेता हूँ। इस पर उस व्यक्ति ने एक आना फेंकते हुए कहा, मुझे कुछ प्रश्न पूछने हैं। यदि मैं देखता हूँ कि तुम मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो तो तुम्हें यह आना ब्याज सहित लौटाना पड़ जाएगा। ज्योतिषी ने कहा, यदि तुमको मेरे उत्तर संतोषजनक लगेंगे तो क्या तुम मुझे पाँच रुपए दोगे? उसने मना कर दिया। अथवा तुम मुझे आठ आने दोगे? ग्राहक ने कहा, ठीक है, बशर्ते गलत होने पर तुम मुझे दुगुना पैसा दोगे। अजनबी ने कहा। अंत में यह समझौता मान लिया गया। अजनबी बैठ गया। उसने धुआं उड़ाते हुए सिगार पिया। ज्योतिषी ने बहुत परेशानी का अनुभव किया। यह रहा तुम्हारा आना। मैं चुनौतियां स्वीकार नहीं करता। मुझे आज देर हो गई है। अजनबी ने कलाई पकड़ा और कहा, अब तुम इससे बचकर नहीं जा सकते। ज्योतिषी उसकी पकड़ में कांपने लगा। अजनबी ने हथेली चेहरे के नीचे ठूसी और कहा, चुनौती तो चुनौती होती है। अब बताओ। उसने पूछा, क्या मैं अपनी खोज में सफल हो पाऊंगा अथवा नहीं? इसका उत्तर दो और जाओ। ज्योतिषी ने ईश्वर से प्रार्थना की और उत्तर दिया, ठीक, मैं बताऊंगा, परंतु यदि मैं तुम्हें संतुष्ट करता हूं तो क्या तुम मुझे एक रुपये दोगे? बहुत सौदेबाजी के पश्चात अजनबी मान गया। ज्योतिषी ने कहा, तुम्हें मरा जानकर छोड़ दिया गया था, क्या मेरी बात ठीक है? आह, मुझे और भी बताओ। ज्योतिषी ने कहा, एक बार एक चाकू तुम्हारे शरीर से पार कर दिया गया था। अजनबी ने अपनी छाती से वस्त्र हटाया और घाव का चिन्ह दिखाया। उसने कहा, और कुछ? और तब तुमको पास के खेत में कुएं में धक्का दे दिया गया था, तुम्हें मरा समझकर छोड़ दिया गया था। अजनबी ने कहा, मैं उसे कब पा सकूंगा, कब दबोच सकूंगा? ज्योतिषी ने कहा, दूसरी दुनिया में। वह दूर एक नगर में चार माह पूर्व एक लारी के नीचे कुचल गया था। वह कहता गया, गुरु नायक। अजनबी को बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने कहा, तुम मेरा नाम जानते हो? ज्योतिषी ने कहा, जैसे मैं अन्य सभी बातें जानता हूँ गुरु नायक, अगली रेलगाड़ी पकड़ो और अपने गांव चले जाओ। यदि तुम घर से बाहर दूरस्थ क्षेत्रों में जाते हो तो मुझे एक बार फिर तुम्हारे जीवन को खतरा दिखाई दे रहा है। ज्योतिषी ने पवित्र भस्मी की एक चुटकी निकाली और उसने कहा कि इसे अपने माथे पर लगाओ और अपने घर जाओ। उसने अजनबी को परामर्श दिया कि वह पुनः दक्षिण की ओर यात्रा न करे और तब वह सौ वर्ष की आयु तक जिएगा। ज्योतिषी रात में देरी से अपने घर पर लौटा। उसने वे सिक्के अपने पत्नी की ओर उछाले जो उसकी प्रतीक्षा कर रही थी। यह धन प्राप्त करके बहुत ही प्रसन्न हुई। वह बच्ची के लिए कुछ मिठाइयाँ खरीदेगी। ज्योतिषी ने कहा कि अब उसके हाथ खून से रंगे नहीं हैं, वह जीवित है। उसने अपनी पत्नी को बताया, जब मैं मूर्ख नवयुवक था, हमने एक दिन शराब पी, जुआ खेला और बुरी तरह झगड़े, परंतु अब इसके बारे में क्या सोचें, चलो सोते हैं। वे सो जाते हैं और कहानी यही समाप्त हो जाती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।